अस्सलामुअलैकुम, मैं ज़ुलेखा अरफा ज़ुलेखा's किचन से। तो चलिए आज हम बनाते हैं बढ़िया सी रेसिपी जिसका नाम है crispy chicken fry. एकदम बाजार जैसी बनती है, इनफैक्ट उससे बेहतर बनती है। ज़रूर बनाइएगा घर पर, मज़ा आ जाएगा आपको बना कर भी और खा कर भी इंशाल्लाह। तो चलिए शुरू करते हैं आज की रेसिपी। साधारण यानी ऑर्डिनरी इंग्रेडिएंट से एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी डिश बनाते हैं आज की। चलिए, इसके लिए मैंने तकरीबन आधा किलो चिकन ली है। आप देख सकते हैं छोटी सी चिकन थी, आप देख सकते हैं कितनी छोटी सी प्यारी सी लेग दिख रही है। अच्छा, इसकी चर्बी मैंने निकाली, दो तीन पानी से धो के दस पंद्रह मिनट के लिए छन्नी के ऊपर रख दिया था नितारने। उसके बाद मैंने बाउल में डाला है। ये पाँच सौ ग्राम चिकन है, हड्डियों के साथ है। चलिए इसमें मसाले डाल देते हैं। नमक स्वाद अनुसार डाल दीजिए। मैंने आधा छोटा चाय का चम्मच डाला है। यहाँ पर मैं आधा छोटा चाय का चम्मच डाल रही हूँ स्पाइसी वाली लाल मिर्ची का पाउडर और एक छोटा चाय का चम्मच कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर। ये ज़्यादा स्पाइसी नहीं है तो मैं ये एक डाल रही हूँ। अब यहाँ पर मैं डाल देती हूँ थ्री फोर्थ छोटा चाय का चम्मच भुना पिसा ज़ीरा पाउडर, थ्री फोर्थ छोटा चाय का चम्मच गरम मसाला पाउडर, वन फोर्थ छोटा चाय का चम्मच हल्दी पाउडर और तीन छोटे चाय के चम्मच अदरक लहसुन का पेस्ट डाल दीजिए। एक टेबलस्पून भरकर दही भी डाल दीजिए और एक टेबलस्पून मैं यहाँ सिरका डाल रही हूँ, आप नींबू का रस भी डाल सकते हैं। बहुत अच्छे से मिक्स कर लीजिए और ढककर फ्रिज में तकरीबन आधे पौने घंटे के लिए मैरिनेट होने साइड पर रख दीजिए। फ्रिज में रखिएगा लेकिन, और अगर आपके पास समय ना हो तो आप पंद्रह बीस मिनट भी रख सकते हैं। चलिए 45 मिनट्स हो चुके हैं। मैं इसमें डाल देती हूँ रेड तंदूरी फूड कलर। आपने नहीं डालना है तो स्किप कर सकते हैं। एक टेबलस्पून चावल का आटा, एक टेबलस्पून कॉर्नफ्लावर यानी कि कॉर्नस्टार्च और आधा छोटा चाय का चम्मच बेकिंग पाउडर और सारी चीज़ों को बहुत अच्छे से मिक्स कर लीजिए। अब इसमें मैं क्या कर रही हूँ, हल्का अभी क्या है इसमें पानी थोड़ा सा डालना पड़ेगा, नहीं तो एकदम चिटका चिटका सा मसाला लगेगा ना। तो मैंने यहाँ पर दो टेबलस्पून जितना पानी डाला है। अब आप चाहें तो तीन टेबलस्पून भी डाल सकते हैं। बस एकदम पानी डालकर एकदम पतला मत कर दीजिए क्योंकि मसाला ऐसा चिटका चिटका सा भी होना चाहिए ना। तो मैंने दो टेबलस्पून ही डाला है। इसे मैरिनेट करने में इसे ढक कर फ्रिज में पंद्रह मिनट के लिए रहने देती हूँ। चलिए पंद्रह मिनट हो चुके हैं। तेल अच्छा गर्म कर लीजिए कढ़ाई में। अच्छा गर्म हो जाए तो मीडियम आंच कर दीजिए, बहुत ज़्यादा गर्म नहीं चाहिए। अच्छा गर्म मतलब नॉर्मल जैसा हम गर्म करते हैं वैसा गर्म हो जाए तो मीडियम आंच करने के बाद बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम बोलकर ये पीसेस डाल दीजिए। वेल कोट करे हुए डालिएगा और बहुत अच्छे से कोट कर करके डालिएगा और इसे एक डेढ़ मिनट तक मीडियम आंच पर पकने दीजिए। एक डेढ़ मिनट हो जाए तो उलट पलट करते हुए इसे तकरीबन छः सात मिनट तक पकने दीजिए। छः सात मिनट में पकेंगे, अंदर से भी पक जाएंगे क्योंकि पीसेस आप देख सकते हैं छोटे हैं और गल भी जाएंगे और बाहर अच्छी क्रिस्पी कोटिंग भी आ जाएगी। लेकिन चूल्हा एक ही आंच पर रखिएगा जो है मीडियम। अब इसे बैचेस के अंदर फ्राई कर लीजिए। चिकन छोटी है, आप देख सकते हैं मेरी विद बोन्स ही है, लेकिन छोटी है तो तकरीबन छः सात मिनट में पक जाती है चिकन। लेकिन अगर आपके बड़े पीसेस हो तो तकरीबन सात आठ मिनट लगेंगे, तो उसे आठ नौ मिनट तक पकने दीजिएगा मीडियम आंच पर।
आप देख सकते हैं माशाल्लाह क्रिस्पीनेस तो है ही, लेकिन कोटिंग भी निकली नहीं है हमारी जो तेल के अंदर, वो इसके लिए क्योंकि हमने एक ही टेम्परेचर पे ये तेल रखा है और उसे ये चिकन को उसी में ही फ्राई कर रहे हैं एक ही टेम्परेचर पे। अगर आप चिकन डाल रहे हो पीसेस तो वो आपको भी पता है कि टेम्परेचर ड्रॉप होगा आपके तेल का, तो आप उस समय चाहें तो फास्ट कर सकते हैं क्योंकि ड्रॉप नहीं होने देना है। जैसे ही वो ड्रॉप हो जाएगा तो आपके ये जो ऊपर का मसाला है वो छूटने लगेगा। तो वहाँ आप चाहें तो एक मिनट के लिए या आधे मिनट के लिए फास्ट आंच पर रख सकते हैं। चलिए मैंने तो सारों को मीडियम आंच पर ही बनाया और बढ़िया से क्रिस्पी बने, आप देख सकते हो माशाल्लाह सारे बन चुके हैं। तो सारे मैं अभी गर्मा गर्म निकाल कर सर्व करती हूँ। मेरे पीसेस छोटे थे आप देख सकते हैं, तो छः सात मिनट में गल गए। अगर आपके पीसेस बड़े होंगे तो सबसे पहले तो आप कट्स मार दीजिएगा पीसेस के ऊपर, और फिर मैरिनेशन के लिए आप जब फर्स्ट मैरिनेट करके रखते हो तो एक डेढ़ घंटे के लिए उसे ढक कर फ्रिज में मैरिनेट करने रखिएगा। और तीसरी बात, आपके पीसेस अगर बड़े हैं तो उसे पकने के लिए भी आठ से नौ मिनट लगेगी मीडियम आंच पर पकाने के लिए। छः सात मिनट तब लगती है जब छोटे पीसेस होते हैं, अगर आपके बड़े हैं तो आठ से नौ मिनट लगेगी। जो भी आप पतीली या कढ़ाई लें जिसमें ये फ्राई कर रहे हैं चिकन के पीसेस, तो उन्हें आप थोड़ी सी मोटी यानी कि थिक बॉटम की लीजिएगा कढ़ाई को। नहीं तो कभी-कभी क्या होता है ना, पतली बॉटम की कढ़ाई रहती है ना, तो तेल जब गर्म होता है तो चिकन के पीसेस लाल जल्दी हो जाते हैं और थोड़े से जलने लगते हैं और अंदर से कच्चे रह जाते हैं। तो ये थिक बॉटम की रहेगी ना तो ये प्रॉब्लम नहीं आएगी। तो ये बन गए हैं हमारे बढ़िया से मज़ेदार से crispy chicken fry, बढ़िया से सर्व करने के लिए रेडी है। तो अगर आप ये रेसिपी बनाएं तो मेरे साथ कमेंट सेक्शन में ज़रूर शेयर कीजिएगा, मुझे आपके कमेंट्स पढ़ने बहुत अच्छे लगते हैं। रेसिपी अच्छी लगे तो लाइक कीजिए, उससे ज़्यादा अच्छी लगे तो अपने फैमिली और फ्रेंड्स में इस वाले वीडियो के लिंक ज़रूर फॉरवर्ड कीजिएगा। फिर से हाजिर होंगी नई शानदार दमदार रेसिपी के साथ। अंटिल then take care, अल्लाह हाफिज़, बाय बाय।